सो गाइस, सबसे पहले आपको लाइटरूम ऐप ओपन कर लेना है एंड then all photo पे क्लिक करना है और आपको अपनी ओरिजिनल फ़ोटो पे ओपन करना है। ओपन कर लेने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर जाना है और इन दोनों को ऑन कर लेना है। Then sharpening को अबाउट 14 रखेंगे, 14 या 16। मास्किंग को भी थोड़ा बढ़ा लेंगे। नॉइस रिडक्शन को 15 के आसपास रखेंगे और कलर नॉइस रिडक्शन को अबाउट 27 और डिटेल्स को अबाउट 70 कर लेंगे। Then आपको यहाँ टेक्सचर को बढ़ा लेना, थोड़ा क्लैरिटी भी बढ़ा लेंगे और डीहेज भी बढ़ा लेंगे। अबाउट 4 4 सबको बढ़ा लेना है। एंड then आपको टूल्स क्लिक करना है और टिंट को थोड़ा बढ़ा लेंगे, अबाउट 4 कर लेंगे। वाइब्रेंस को भी थोड़ा बढ़ा लेंगे। एंड then आपको यहाँ क्लिक करना है और रेड कलर पे क्लिक करके आपको सैचुरेशन को डिक्रीज़ करना है अबाउट 5 एंड ह्यू को भी डिक्रीज़ करेंगे। ऑरेंज पे आके ल्यूमिनेंस को बढ़ा लेना है, अबाउट 29 कर लेंगे। एंड then yellow पे जाना है और ह्यू को बढ़ा लेंगे थोड़ा अबाउट 70 एंड सैचुरेशन को भी थोड़ा बढ़ा लेंगे अबाउट 37। Then green आना है, ह्यू को अबाउट 100 कर देंगे एंड सैचुरेशन फुल डिक्रीज़ कर देंगे। एंड ब्लू में ह्यू इंक्रीज़ करके सैचुरेशन इंक्रीज कर देंगे। यहाँ पर भी सैचुरेशन डिक्रीज़ कर लेनी है एंड then simply आपको डन कर देना है। एंड then आपको यहाँ पर क्लिक करना है और फर्स्ट वन को सिलेक्ट करके इस पॉइंट को आपको ब्लू के पास ले जाना है, अराउंड ब्लू ही रखना है। आप देख सकते हैं ह्यू को 218 एंड सैचुरेशन 33। बेंडिंग को वैसे ही रहने देंगे। एंड then आपको सिंपली उसके बगल में जाना है एंड then इसके पॉइंटर को भी आपको ब्लू के पास ही रखना है। थोड़ा अपने आप से एडजस्ट कर लेंगे फ़ोटो के हिसाब से। इसके बेंडिंग को फुल कर देंगे। Then इसके बगल वाले में जाना है और इसको पॉइंटर को बिल्कुल सेंटर के पास रखेंगे और साइड पॉइंटर को ब्लू के पास, कुछ इस तरह के देख सकते हैं। इसको भी और हम लोग ब्लू के पास ही रखेंगे। एंड then simply आपको डन कर देना है।
डन कर देने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद शैडो को थोड़ा इंक्रीज कर लेंगे, अबाउट डिक्रीज कर लेंगे -10। ब्लैक्स को भी कम कर लेना है थोड़ा और कंट्रास्ट को बढ़ा देंगे अबाउट 4। आप देख सकते हैं before and after photo. And then highlights को थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे अपने फ़ोटो के हिसाब से। एंड then simply आपको यहाँ से डन कर देना है और आपको शेयर बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप सिंपली फ़ोटो अपनी सेव कर सकते हैं।